200 मीटर पर सेकेंड विलोसिटी को कम किया जा चुका है सचिन जी क्या अंक लने आपका तीन से चार मिनिट अभी भी बचे हुए जी तीन से चार मिनिट अभी बचे हुए और हम तेगी से 330 तक जा रहे हैं मेरे को एक नंबर को देख करके थोड़ी सी चिंता है जो 67.82 कितना अलग है कितना अलग है अभी तो हम बिल्कुल रेंज में है अभी कोई बिल्कुल रेंज में रहने जाए हैं पर और यह लेटेस्ट फिगर एक क्योंकि आप के पास थोड़ा से इसे पहुंच रही है चीज़ें इस समय करीब 14 किलोमेटर आप बचा है डिस्टेंस अगर अल्टीटूट के टर्म से बात की जाए यानि हम करीब परीब इतने नजदीक पहुच चुके हैं और इसके बाद लेकिन प्रणी क्या वो रफ्तार पाली है जिस पर चंद्रयान को लैंडिंग करनी है क्यो नहीं मिल रहा है क्योंकि आप उस लाइन को देखिए यह जो यलो लाइन का कर बना हुआ था जितनी लाइन अभी तक ग्रीन हुई है वो उस डॉट के उपर चल रही है यह नि उस प्री डेटा के अनुसार चल रही है जिस आउटमेटिड लैंडिंग सीक्मेंस का आप बात कर रही थी कि क्या उसी के अनुसार चल रहा है जी हाँ अभी तक ये उसी के अनुसार चल रहा है माइनर डिवीशन अगर होता है तो भी लैंडिंग साइट से बहुत ज़़ा डिस्टन्स नहीं आएगा लैंडिंग साइट के हम करीब ही उतरेंगे और तालिया बज रही है यहाँ पर अभी तक के फेजिस के अंदर जितनी कामियावी मिली है उसके अनुसार जो इसरों के वैग्यानिके वो भी क्लापिंग कर रहे हैं और मुझे स्क्रीन के उपर प्रदान मंत्री मोधी भी जयानसबर्ग से जुड़ने जा रहा है अगला फेज शुरू है और बिलकुल साथ किलो मिटर अब डिस्टेंस बचा है साड़े साथ किलो मिटर के वर डिस्टेंस बचा हुआ है साड़े साथ का का ये डिस्टेंस से यहीं पर अगला फेज शुरू होना है हम लगभग जो फारफ ब्रेकिंग फेज है और ये जो और प्रदान मंत्री भी जुड़ गए में इस समय का बड़ा अपडेट आपको बता दूँ प्रदान मंत्री नरेंदर मोधी भी जोहानस ब अपनी टीम के साथ है जैशंकर उनके साथ मौजूद है जी दोबल उनके साथ मौजूद है और प्रदे में आपका रूख करना चाहूंगी देखिए हम या घर्टी तालिया बचार है तुर्दान मंत्री मोधी जुड़ जुड़ चुके हैं वो लगातार इस लान को देख इतिहास रच देंगे सिर्फ पाट किलोमेटर और दूर यह देखिए अब दिखाएंगे रहा है कि चांद की सता के बिलकुल पासपोर्ट चुका है विक्रम लेंडर लेंडिंग का पहला फेस पूरा हो चुका है इस वक्त बिलकुल पूरे देश और पूरी दुनिया में इ ग्यानेक वो जोर-जोर से सांसे ले रहे हैं वो सांसे ले रहे हैं और हमारी जान निकल रही है लेकिन क्योंकि पहला फेस पूरा हो गया है एक उमीद जग गई है हमें और लगातार यसी दी तस्वीर हैं हम आपको दिखा रहे हैं अब सारे साथ मिनिट का समय बचा हुआ ह हम तीसरे फेस में हैं बिल्कुल शोवना हम तीसरे फेस में पहुंच चुके हैं फाइन ब्रेकिंग फेस इस समय चल रहा है इसके बात केवल वर्टिकल डिसेंट होना है तीसरा फेस है इसी के अंदर इसकी जो उचाई है वो केवल आट सो मीटर की उचाई पर हो जाएगा यहनि एक किलोमेटर से भी कम का रफ्तार बचेगी और अभी जो डिस्टेंस मुझे नजर आ रहा है वो केवल धाई किलोमेटर का है यहनि चंद्रमा की सते से केवल धाई किलोमेटर दूर है यह यहनि बेहद नजदी के पहुँच चुका है आप जिस दफ्तर में बैटी हैं अगर आप यहां से मेट्रो स्टेशन से भी जे अकम दूरी जो है वो इसकी बची है इसके अंदर कहा जा सकता है केवल दो किलोमेटर का डिस्टन्स अब पचा हुआ है इसका दोड़ने का काम भी शुरू कर चुके हैं मेट्रो सेशन तक दिपक जी की जो खुशी है वो मेर प्रने क्योंकिक यहां हमें 1.9 किलोमेटर दिखाई दे रहा है आपको क्या दिक्री अपडेट लिजे प्रदान मतरी निरेंद्र मोदी के चेहरे पज़ली स्क्राव देखाव जा सकता है अब एक किलोमेटर से कम चांदार को आपको बदीट वर्टिकल डिसन शुरू होने जा रहा है मैं आपको बता दूब अपडेट वर्टिकल डिसेंट शुरू होने जा रहा है लैंडर अपनी पोजिशन के उपर पहुंच चुका है मैं आपको पता नहीं सकता हूं कितना रॉंक्ते खड़े हो रहे हैं इस समय भारत ने आज जो इतिहास रचा है तो निश्यत रूम से भारत के उन वेग्यानिकों की कामया भी है जो आपने वह तस्वीरे याद की होंगी दीपक जी शोबना जी जब साइकल के अपर रॉकेट लेके भारत के वेग्यानिकों ने इस सफर को शुरू किया था और ये लोगों के चेहरे पर इस समय तनाव भी देखने को मिल रहा है खुशी भी देखने को मिल रहे है वर्टिकल वेलास्टी लगातार कम हो रही है विक्रम लैंडर अपनी पोजिशन ले चुका है लैंड कर यह आकरा देख रहा है प्रने बताइए इसके बाद 477 अब 400 मीटर के 4400 मीटर का अल्टिटूड बचा हुआ है विक्रम प्रने देखिए दो तस्वीरे में दिखा रहे हैं इस समय अपनी टीम के साथ इस लैंडिंग को लाइव देख रहे हैं लगातार प्रने के साथ उनकी टीम मौजूद है विलेश मंत्री है जै इस लैंडर पोजिशन कैमरा किये और आप देखिए इसका रेजिलूशन कितना साफ होता चला जा रहा है जैसे इससे नीचे आ रहा है अब महाज 200 मीटर 200 मीटर से भी कम 191, 188, 184, 181 ये लगातार मैं आपको काउंटाउन बता रहा हूं 175 मीटर महाज 175 मीटर और एक और 150 मीटर और जितने लोग इसका मैं जीनियू तो देख रहे हैं वो भी अपरे घरों में बैट के सालिया मत जा रहा है इस समय मैं आपको बता दूँ वर्टिकल डिसेंट शुरू हो चुका है अब किसी भी क्षण लैंडिंग हो सकती है यह होवर कर रहा है यह नहीं किस कोई चीज जब उतरने से पहले किवल जगा तलाशती है यह वैसी सिती है अगर आप दीवार से नीचे फानने की कोशिश कर रहे हैं और आप केवल जमीन देख रहे हों कि कहां पर आपको सौ मीटर महा सौ मीटर इसका डिस्टेंस बचा हुआ है और किसी के चैरे के उपर तार सालियां बज़ रहे हैं सचिन भामाजी कुछा रहे हैं केवल 45 सेकेंड और चेवल 45 सेकेंड हो चुका है हमें 3 मिनट का ताइंड दिख रहे हैं लेकिन प्रने आपकी स्क्रीन क्या कह सब्सक्राइब करें तो प्रने से शाहिद हमारा संपर्क तूट गया है लेकिन यह देकि प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी तक तकी लगाय हुए इस समय इस लाइव लांडिंग को देख रहे हैं तनाव जो है प्रने मंत्री मोधी के चेहरे पर भी दिखाई दे रहा है रोंगते उनके भी खड़े हो रहे हैं जैसे 140 करोल के सेश्वासियों के हो रहे हैं लेकिन 40 सेकेंड का जा रहा है दो मिनिट का समय बचा हुआ है इस समय काउंटडाउन शिरू हो चुका है 43, 41, 49, 37, 35, 33, 31 ये स्क्रीन पर आप नजर आड़ाए रहे हैं और प्रदान में तरी मोधी के एक्स्प्रेशन को भी देखते रहे हैं 113 सेकेंड बचे हुए हैं इस समय इस एतिहासिक पल को छूने के लिए 140 करोड देश्वासियों की उम्मीदों का ये चंद्रियान अपसे ठीक 40, 35, 22, 20, 19 सेकेंड मेरे मेरे हर शब्द के साथ ये सेकेंड सम हो रहे हैं इस एतिहासिक पल को भारत इतिहास रखते जा रहा है प्रदान में तरी मोधी के लिए ये खुशी है इस समय बिलकुल देखे प्रदान में नरेंदर लेरा आते हुए जोर से जोर से प्रदान में नरेंदर मोधी दिखा रहे हैं ये इस रोगा कमांड सेंटर हो ही नहीं सकता है तो देखे वैज्ञानिक जो है वो आज इस पल-पल सीटी बजा रहे है दीपक जी ये देखिए प्रफेसर साहब जंडा फेरा रहे है और दीपक जी आपको भी बहुत-बहुत बधाई हो जिस तरीके से आपके रोंग्टे खड़े हो रहे तो और मिठाई के डब्बे का इ दिश्वासी के लिए आज बधाई का दिन है प्रदानमंत्री नरेंद्र मोधी के लिए राश्टपती द्रौदी मूर्मू के लिए सब के लिए आज बहुत बधाई का पल है भारत ने इतिहास रच दिया है साउथ पॉल पर चंड़ियान की सफल लेंडिंग हो चुकी है मेरे प्यारे परिवार जनों जब हम अपनी आँखों के सामने ऐसा इतिहास बनते हुए देखते हैं तो जीवन धन्ल्य हो जाता है ऐसी एतिहासी घटनाएं राश्ट जीवन की चिरन जीव चेतना बन जाती है ये पल आब विश्मनिय है ये च्छा अभुपुर्व है ये च्छा विक्सीद भारत के संखनात का है ये च्छा नए भारत के जैगोश्का है ये च्छा मुश्किलों के मुश्किलों के मुश्किलों के